हेलो एवरीवन, वेलकम। आज हम लोगों का जो सेशन है वो होने वाला है BANKING TERMINOLOGY के ऊपर। BANKING TERMINOLOGY को और उसके टर्म्स को हम थोड़ा सा डिटेल में आज समझेंगे। और हमारा एजेंडा आज बेसिकली सबसे पहले प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के बारे में सीखना होगा, उसके बाद हम लोग थोड़ी सी चर्चा DICGC की भी करेंगे, and then we will be discussing about some MCQs regarding the BANKING TERMINOLOGY. तो फटाफट से सेशन में आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ करके सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग है क्या। बात होती रहती है हमेशा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के नज़रिए से कि priority sector lending is very very important, but the thing is कि आखिर ऐसे कौन-कौन से सेक्टर्स हैं जिन्हें प्रायोरिटाइज किया गया है। प्रायोरिटाइज करने का मतलब होता है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने विशेष तौर पर इन सेक्टर्स को फोकस करके रखा हुआ है ताकि इन सेक्टर्स में ज़्यादा से ज़्यादा डेवलपमेंट को बढ़ावा दिया जा सके, और ये कुछ ऐसे सेक्टर्स हैं जो हमारी कंट्री के डेवलपमेंट के लिए भी ज़रूरी हैं, इसलिए हमें इन पर फोकस करना बहुत ज़्यादा आवश्यक हो जाता है। सरकार की तरफ से बात करें तो सरकार हमेशा इन सेक्टर्स को प्रायोरिटी पर रखती ही है, परंतु अगर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की भी बात करें तो आरबीआई भी इन सेक्टर्स को हमेशा प्रायोरिटी में रखता है। अब आरबीआई ने बैंकों को, बैंक्स एवं जितने भी फॉरेन बैंक्स हैं, रीजनल रूरल बैंक्स हैं एवं स्मॉल फाइनेंस बैंक्स हैं, इन सभी बैंकों को अलग-अलग से गाइडलाइंस दिए हुए हैं, जिन गाइडलाइंस के हिसाब से इन सभी बैंकों को अपने दिए गए टोटल लोन का कुछ प्रतिशत प्रायोरिटी सेक्टर्स को देना पड़ता है। प्रायोरिटी सेक्टर्स को अगर लोन देते हैं तभी जाकर के कंट्री ग्रो कर पाएगी। नाउ द पॉइंट इज कि ऐसे कौन-कौन से सेक्टर्स हैं, तो वो sectors reserve bank of India की तरफ से agriculture, micro small medium enterprises, export credit, education, housing, social infrastructure, renewable energy and others, ये सभी के सभी सेक्टर्स हैं। एंड आइए इनका कंपैरिजन करके देखते हैं कि किस तरीके से हम इन्हें याद रख सकते हैं। एच आर सीमा, ये एक ट्रिक हो सकती है जिस ट्रिक के माध्यम से आप इसे याद रख सकते हो। एच आर सीमा में H for housing, R for renewable energy, S for social infrastructure, E for education, E for export, M for micro small medium enterprises, A for agriculture and O को रख सकते हैं हम अदर्स के फॉर्म में। तो इस तरीके से ये इतने क्षेत्र हैं जिन क्षेत्रों को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से प्रायोरिटाइज किया गया है ताकि इन सेक्टर्स को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ावा दिया जा सके। अब हम आगे बढ़ें तो इनके परसेंटेज ऑफ लेंडिंग को समझते हैं कि कितना परसेंटेज ऑफ लेंडिंग इनको दिया जाना है और किस तरीके से इनके डेवलपमेंट पर हम फोकस करते हैं। सबसे पहले अगर हम शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स की बात करें और फॉरेन बैंक्स की बात करें जिनकी 20 से ज़्यादा ब्रांचेज हैं उनके बारे में। अब देखें, reserve bank of India RBI act आया था 1934 में। आरबीआई एक्ट 1934 के शेड्यूल 2 को जब हम समझते हैं उसमें कमर्शियल बैंकों के बारे में कहा हुआ है और जितने बैंक्स शेड्यूल टू में शामिल हैं वो सभी के सभी कमर्शियल बैंकों की श्रेणी में आते हैं। फॉरेन बैंक्स ऐसे बैंक होते हैं जिनका हेडक्वार्टर्स इंडिया से बाहर होता है, परंतु इनकी ब्रांचेज इंडिया में ऑपरेट कर रही होती हैं। या यूँ कहें कि जैसे हमारा ही कोई बैंक फॉरेन में जाकर के अपनी ब्रांच ओपन कर ले तो वो फॉरेनर्स के लिए एक फॉरेन बैंक होगा। पर अगर कोई बाहर से हमारे यहाँ पर आकर ब्रांच ओपन करता है तो उसे हम फॉरेन बैंक कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे एचएसबीसी बैंक है, दोहा बैंक है, स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक है, सिटी बैंक है, ये सभी फॉरेन बैंक्स की श्रेणी में आते हैं। अब यहाँ पर दो टर्म्स आपको सुनने को मिलेंगे, जिसमें से पहला टर्म है जिसे हम कहते हैं ANBC, adjusted net bank credit, और दूसरा टर्म है जिसे हम कहते हैं credit equivalent amount of balance sheet exposure, CEOBSE, whichever is higher. सबसे पहले एडजस्टेड नेट बैंक क्रेडिट की बात कर लेते हैं। तो एडजस्टेड नेट बैंक क्रेडिट या जिसे हम कह रहे हैं ANBC, इसका अर्थ यह होता है कि कोई भी बैंक जब लोन देना शुरू करता है तो जो प्रॉपर लोन अमाउंट होगा उस लोन अमाउंट को वो कस्टमर के अकाउंट से निकालेगा और दूसरे कस्टमर को लोन में देगा। Now the thing is कि अगर मान लीजिए कोई भी बैंक जितना आउटस्टैंडिंग लोन देता है, जितना आउटस्टैंडिंग लोन देता है, उन आउटस्टैंडिंग लोन की सारी चीज़ों को हम ANBC में रखते हैं, which is called adjusted net bank credit. Okay, अब यहाँ पर याद रखिएगा कि कभी जो कस्टमर को इंटरेस्ट पे किया जा रहा है वो सब शामिल नहीं होगा। जो नेट आउटस्टैंडिंग लोन होते हैं ना, नेट आउटस्टैंडिंग लोन की बात कर रहे हैं हम, सिर्फ उतना ही ANBC रखा जाता है, या credit equivalent amount of off balance sheet exposure CEOBSE। इसके बारे में भी आपको बता देता हूं। जब भी कोई बैंक अपनी बैलेंस शीट बनाते हैं, बैलेंस शीट में एक तरफ रखा जाता है प्रॉफिट, दूसरी तरफ रखा जाता है लॉस, और ये प्रॉफिट और लॉस इन दोनों की कंडीशंस को आप अपनी बैलेंस शीट में देखते हैं। Now the thing is कि जो बैलेंस शीट है उसमें प्रॉफिट को ज़्यादा दिखा करके लॉस को कम करने के लिए बैंकों को ऐसा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के सामने इसलिए करना पड़ता है ताकि आरबीआई के सामने उनकी रेपो बढ़िया बनी रहे। Now the point is कि बैलेंस शीट में जो भी प्रॉफिट और लॉस है वो सब कुछ लिखा हुआ है, तो आपने कितना लोन दिया बाय the way, वो लोन भी इसी में मेंशन्ड है। तो credit equivalent amount of balance sheet exposure CEOBSE whichever is higher, इसका मतलब तो ये है, एडजस्टेड नेट बैंक क्रेडिट का मतलब ये हुआ कि जो बैंक्स टोटल लोन देते हैं और उन टोटल लोन्स में उनकी खुद की लाइबिलिटी छोड़ करके बाकी जो वो फ़ायदे के लिए लोन देते हैं किसी को, वो एएनबीसी में आता है। और credit equivalent amount of off balance sheet exposure का मतलब ये हुआ कि जितना भी आपने टोटल लोन दिया हुआ है वो प्रॉफिट और लॉस वाला मिला करके टोटल अमाउंट कितना है। अब लेट से एग्जाम्पल के तौर पे किसी भी बैंक का एएनबीसी है फोर्टी थाउजेंड करोड़ और किसी बैंक का सीओ बीएससी है फोर्टी फाइव थाउजेंड करोड़। तो इसका मतलब कि हम लोग जब कैलकुलेशन करेंगे तो कैलकुलेशन में सीईओ बीएससी को साथ में रखेंगे प्रायोरिटी सेक्टर के हिसाब से। मतलब जो ज़्यादा होगा, अगर एएनबीसी ज़्यादा है वो पचास हज़ार करोड़ है और सीओ बीएससी पैंतालीस हज़ार करोड़ है तो एएनबीसी में। नाउ द पॉइंट इज कि जैसे चालीस हज़ार करोड़ रुपए मान लीजिए एएनबीसी ने दिए और एएनबीसी के थ्रू जो बैंक ने दिए हैं उसका चालीस परसेंट, सो फोर्टी थाउजेंड करोड़ का चालीस परसेंट कितना होगा, that is going to be around और समवेयर सोलह सौ करोड़। ठीक है, सोलह हज़ार करोड़ रुपए होगा। बाय द वे मेरी मैथमेटिक्स इतनी अच्छी नहीं है, सो आई होप आप मैनेज कर सकते हो मैथमेटिक्स के साथ। नाउ द पॉइंट इज कि सोलह हज़ार करोड़ रुपए which are important by the way, ये दिए जाने हैं और ये दिए जाएंगे एच आर सीमा ओ इन्हें, यानी कि housing, renewable energy, infrastructure, social infrastructure की बात, education, export, micro small medium enterprises और सभी के सभी क्षेत्रों में दिए जाएंगे ये। Now the point is really simple and point is really clear that you need to understand कि एग्रीकल्चर क्षेत्र में टोटल एएनबीसी या टोटल सीओ बीएससी का अठारह प्रतिशत दिया जाता है, eighteen percent of total ANBC और credit equivalent amount of off balance sheet exposure, whichever is higher, जो भी ज्यादा हो उसका अठारह परसेंट। ये scheduled commercial banks and foreign banks के लिए है। वहीं अगर माइक्रो एंटरप्राइजेस की बात करें तो seven point five percent of ANBC या सीओबीएससी, और वहीं अगर हम एडवांसेस टू वीकर सेक्शंस की बात करें तो ट्वेल्व परसेंट ऑफ एएनबीसी या credit equivalent amount of balance sheet exposure COBSC, whichever is higher, जो इसमें से ज्यादा हो वही। तो इस तरीके से एक पर्टिकुलर क्राइटेरिया बना दिया गया कि मोर देन ट्वेंटी ब्रांचेस जब भी होंगी उन मोर देन ट्वेंटी ब्रांचेस में हम इतना इतना इन इन सेक्टर्स को देंगे। वहीं जब दूसरे सेक्टर्स की हम बात करते हैं उन पर भी हम समझते हैं। हाउएवर फॉरेन बैंक्स की बात करें जिनकी बीस से कम ब्रांचेस हैं उनको भी कोई ऐसी विशेष छूट नहीं है, लेकिन फिर भी फॉरेन बैंक्स के लिए ये परसेंटेज बत्तीस प्रतिशत हुआ करता था, धीरे धीरे अब ये बढ़ा करके चालीस प्रतिशत ला दिया गया है।
पहले उनको अपने टोटल दिए गए लोन का 32 प्रतिशत देना पड़ता था, ए एन बी सी का 32 परसेंट, और now A N B C का उन्हें भी 40 परसेंट उसी तरीके से देना पड़ता है जैसे कि किसी इंडियन बैंक को। So 40 percent of adjusted net bank credit again, और 2020 तक ये भी एक फेज्ड मैनर में अचीव किया जाना था, मैंने आपको बताया, और 2020 तक ये अचीव कर भी लिया गया। Now total priority sector regional rural बैंकों और जैसे जो स्मॉल फाइनेंस बैंक होते हैं उनके लिए 75 परसेंट ऑफ एएनबीसी, एवं एग्रीकल्चर क्षेत्र की बात करें तो 18 परसेंट ऑफ एएनबीसी, कृषि क्षेत्र की बात कर रहे हैं 18 परसेंट, माइक्रो एंटरप्राइजेस की बात करें 7.5 percent of ANBC, advances to weaker sections 15 percent of ANBC, यानी कि टोटल प्रायोरिटी सेक्टर में इन्हें 75 प्रतिशत देना है और सिर्फ 25 परसेंट ही ये किसी और को लोन दे सकते हैं। 75 परसेंट लोन इन्हें देना है एच आर सीमाओ इस क्षेत्रों को। That's how this point is. 25% is going to be with others, जो भी कमर्शियल लोन देने हैं अगर तो उनके साथ जाएगा। अब देखें यहां पर हम लोग थोड़ा और आगे बढ़ें तो सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर की लिमिट को समझ लेते हैं कि प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर की क्या लिमिट है। Five crore rupees per borrower for setting up schools, drinking water facilities, sanitation facilities including construction of household toilets and water improvements at the household level. कहने का मतलब यह है कि जो सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर होता है ना, उस सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर में सामाजिक आधारभूत संरचना का जब आप विकास करते हैं तो वहां पर हम लोग इसे वाटर इंप्रूवमेंट के लिए या जो हाउस होल्ड लेवल पे चीज़ें होती हैं उनको इम्प्रूव करने के लिए, ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी के लिए, स्कूल्स के लिए, सैनिटेशन फैसिलिटीज़ के लिए, कंस्ट्रक्शन के लिए, सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए हम लोन ले सकते हैं पाँच करोड़ रुपए तक प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के अंतर्गत। पर अगर आप हेल्थ केयर में कोई फैसिलिटी इंट्रोड्यूस करना चाहते हो या किसी भी तरीके की आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत कोई हॉस्पिटल ही बनवाना चाहते हो तो आपको दस करोड़ रुपए तक पर बोरोवर लोन दिया जा सकता है। That's how there is a limit on priority sector lending. अच्छा, थोड़ा और आगे बढ़ें तो सबसे पहले बात करते हैं एडुकेशन की। एडुकेशन में ट्वेंटी लाख, बीस लाख रुपए तक लोन दिया जा सकता है। रिन्यूएबल एनर्जी की बात करें तो तीस करोड़ रुपए तक लोन दिया जा सकता है, और ये तब जबकि आपको कोई प्लांट बनाना हो। प्लांट कहने का मतलब आपको कोई ऊर्जा संयंत्र प्रॉपरली लगाने हो तो एक प्लांट के लिए आपको इतना दिया जा सकता है। हाउएवर अगर आप इंडिविजुअल अपने घर में कुछ करना चाहते हो तो भी आप सोलर एनर्जी के किसी भी प्लांट के लिए लोन ले सकते हो, और लोन की सीमा है दस लाख रुपए तक, इतना लिया जा सकता है। एक्सपोर्ट की बात करें, निर्यात की, तो लगभग चालीस करोड़ रुपए तक लोन दिया जाता है। और export credit guarantee corporation ECGC, export credit guarantee corporation of India limited, ये भारत सरकार का एग्जिम बैंक के अंतर्गत आने वाला एक विभाग है, जिस विभाग के माध्यम से पेमेंट एक्सपोर्ट इंपोर्ट को दिया जाता है, यानी कि जो भी हमारा एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता है उसको पेमेंट देने का काम ये करते हैं। इसकी करंट चेयरपर्सन है मिस गीता मुरलीधर, ये भी याद रखिएगा, Miss Geeta Muralidhar is the current chairperson of particularly ECGC, Export Credit Guarantee Corporation of India Limited. The next point that we are going to study is कि हाउसिंग के लिए कितना लोन मिल सकता है। नाउ हाउसिंग के लिए सबसे पहले है मेट्रोपॉलिटन सिटीज। मेट्रोपॉलिटन मतलब कि महानगर, इनमें 35 लाख रुपए तक लोन दिया जा सकता है। मैक्सिमम हाउस वैल्यू 45 लाख रुपए से ऊपर नहीं होनी चाहिए। वहीं अदर सिटीज यानी अन्य शहरों में 25 लाख रुपए तक लोन दिया जा सकता है, जिसमें मैक्सिमम हाउस वैल्यू 30 लाख रुपए से अधिक नहीं होनी चाहिए। This is how this system is. आगे थोड़ा सा पीएसएल के टारगेट को हम लोग समझें तो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के टारगेट को अचीव किया जाना है। अब टारगेट अचीव करने में कितनी सारी चीज़ों को हम लोगों ने बढ़ना है या हम लोगों को समझना है। मार्च 31 2020 तक 45% ऑफ एएनबीसी या सीओबीएसई करना था, जो कि अभी हो नहीं पाया। उसके पीछे रीज़न ये है कि कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक में फंस गए। देन उसके बाद मार्च 31 2022 तक 50% ऑफ एएनबीसी करना था, मार्च 31 2003 तक 60% और मार्च 31 2024 तक टोटल एएनबीसी का 75% प्रायोरिटी सेक्टर्स को दिया जाना है। So I hope you are able to understand कि ये कैसा पॉइंट है। 75% टोटल एएनबीसी का हमें देना है इन सभी क्षेत्रों को, प्रायोरिटी सेक्टर्स को। Now the next point is that we are going to study is CSR stands for. CSR है क्या? बेसिकली इसके बारे में हम जितनी बार समझते हैं, ये कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, इसे कहते हैं कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। उसका भी मतलब समझा देता हूं आपको मैं। ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ये जिसमें जब भी कोई कंपनी प्रॉफिट कमाती है और अगर उसका profit amount is more than 1 crore rupees, तो 1 करोड़ रुपए ज़्यादा से प्रॉफिट कमाने पर इन्हें अपने 2% को कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तौर पर मानकर चलना होता है, जिसमें 2% यानी कि 1 करोड़ का 2% हुआ 2 लाख रुपए, ये 2 लाख रुपए इन्हें सामाजिक कल्याण में लगाने होते हैं। अब उस समाज के कल्याण को करने के लिए ये एनजीओज का भी सहारा ले सकते हैं, एनजीओज के अलावा डिफरेंट डिफरेंट एजेंसीज का भी सहारा ले सकते हैं। तो एनजीओज या जो चैरिटी ट्रस्ट होते हैं उनका भी सहारा ले सकते हैं। ये सभी के माध्यम से सीएसआर किया जा सकता है, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो आपने अभी तक देखा है कि जितने भी हमारे भारत में बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं उन सभी के ट्रस्ट और एनजीओज भी अपने स्वयं के होते हैं और ये इसीलिए होते हैं। बाय the way आगे बढ़ें तो आगे बढ़ करके हम समझते हैं deposit insurance and credit guarantee corporation क्या है। DICGC। DICGC basically Reserve Bank of India की सब्सिडरी है, subsidiary of Reserve Bank of India. अब DICGC के अंदर क्या बात कही गई है, देखिए सबसे पहले ये <clears throat> कि 4 फरवरी 2020 को एक स्टेटमेंट रिलीज किया गया रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से। उन्होंने कहा कि DICGC basically depositors को, यानी जो पैसा डिपॉजिट करते हैं उनको इंश्योरेंस का कवरेज देता है। ओके, इंश्योरेंस के कवरेज के लिए ये कुछ प्रीमियम भी लेते हैं और प्रीमियम लेने के साथ एक रिस्क कवर भी प्रोवाइड करते हैं। अब आइए अगर इसे हम समझें तो बैंकों को करना क्या होता है, 12 पैसे का प्रीमियम भरना होता है, वो भी पर ईयर, और 12 पैसे पर ईयर का जो प्रीमियम है वो प्रति 100 रुपए डिपॉजिट करना होता है और उसके बाद वो इंश्योरेंस डिपॉजिटर को मिल जाता है। अब सपोज एग्जाम्पल मैं आपको दे सकता हूं, मान लीजिए कि मैंने अपने अकाउंट में रखे हुए हैं 1 लाख रुपए, ओके, एंड 1 लाख रुपए अकाउंट में होने पर प्रति 100 रुपए, अब आप इसे समझ सकते हो 1000 और 1000 into point one two that is one twenty, एक सौ बीस, एक सौ बीस रुपए एक प्रीमियम के तौर पर जाएगा और इंश्योरेंस होगा। This is how this system is. पहले ये 10 पैसे हुआ करता था और रिस्क कवर भी 1 लाख रुपए हुआ करता था। आजकल ये 12 पैसे प्रति साल का प्रीमियम है, तो रिस्क कवर भी 5 लाख रुपए है। ये भी याद रखेंगे, 5 लाख रुपए का रिस्क कवर है। अब जो 4 सब्सिडरीज हैं आरबीआई के, उनके बारे में भी बात कर लेते हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की सिर्फ एक यही सब्सिडरी नहीं, बल्कि इसके अलावा भी सब्सिडरीज हैं। बता देता हूं आपको, सबसे पहले एक सब्सिडरी है आरबीआई की जिसे DICGC कहते हैं, जिसके बारे में अभी हम लोगों ने पढ़ा। दूसरी सब्सिडरी है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की जिसे कहते हैं BRBNMPL, और BRBNMPL को कहा जाता है भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड। इनके अंडर नोट प्रेस हैं और मैसूर और सालबनी में दो नोट प्रेस हैं जहां पर नोटों की छपाई होती है, वो BRBNMPL के अंतर्गत आते हैं। तीसरा अगर हम चर्चा करें तो तीसरा है Reserve Bank Information Technology Private Limited, जिसे रेबिट कहा जाता है।
जितना भी IT से रिलेटेड पूरा फंक्शन है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का, वो देखने का काम रेबिट का है। और चौथा, अगर हम लोग बात करें कि इफ्टास यानी कि Indian financial technology and allied services, तो इनेंशियल Indian financial technology and allied services IFTAS, ये भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की एक सब्सिडरी है जिसका काम है कि टेक्नोलॉजी से रिलेटेड फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करना उन सभी के सभी डिपॉजिटर्स या उन सभी के सभी लोगों को जो भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से फाइनेंशियल सर्विसेज लेना चाहते हैं। तो I hope point यहाँ पर आपको पूरी तरीके से क्लियर हो गया है। आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले मैं आपको कुछ टर्मिनोलॉजीज के बारे में बता दूं। The terminologies include basically annuity. Annuity का मतलब होता है एक फिक्स सम ऑफ मनी जो किसी को हर साल दिया जाता है। अब देखें, एन्युटी is like pension, और एक शब्द और होता है जिसे कहते हैं ग्रेच्युटी। ग्रेच्युटी is like कि आपने जो पैसे किसी को उसके रिटायरमेंट फंड पर दिए, तो जो रिटायरमेंट का फंड होता है it's like gratuity, और जो पेंशन होती है it's like annuity. अच्छा, आर्बिट्रेज की बात करें तो बेसिकली एक मार्केट से खरीदना एवं साइमल्टेनियसली, साइमल्टेनियसली दूसरे मार्केट में बेच देना और टेम्परेरी डिफरेंस से प्रॉफिट कमाना। जैसे हम लोग समझें कि कुछ ऐसी कंपनियां हैं या कुछ ऐसे टर्म्स हैं या ट्रेडर्स हैं, व्यापारी हैं जो ऐसा काम करते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर एक व्यापारी है ए, ये सुबह वेट करता है नौ बज के पंद्रह मिनट पे शेयर मार्केट के ओपन होने का और शाम को तीन बज के तीस मिनट तक शेयर मार्केट चलता है। Now the point is कि इसने नौ बज के पंद्रह मिनट पे कुछ अराउंड सौ रुपए के सौ शेयर्स खरीद लिए किसी कंपनी के, और ये एक इंट्राडे ट्रेडर है, तो इसने सौ रुपए के सौ शेयर्स खरीदे हैं। नाउ इसने धीरे धीरे देखना शुरू किया कि इन शेयर्स की वैल्यू बढ़ती जा रही है, शेयर्स की वैल्यू बढ़ी, then और बढ़ी, then और बढ़ी, then और बढ़ी, then उसके बाद काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई, और मान लीजिए कि दोपहर के बारह बजे तक इन शेयर्स की वैल्यू बढ़ करके हो गई एक सौ बीस रुपये, and now this A person decides to sell it, तो वो एक सौ बीस रुपये में अपने सौ शेयर बेच देगा। Now the thing is कि उसको मिले टोटल ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़, और ये ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ में इन्वेस्टमेंट था एक हज़ार का, प्रॉफिट आया है दो हज़ार रुपये। इन्वेस्टमेंट सॉरी दस हज़ार रुपये का था, प्रॉफिट आया है दो हज़ार रुपये। That's how the temporary profit से जब ये कमाते हैं तो इसे आर्बिट्रेज कहते हैं। I hope आपको ये पॉइंट क्लियर है। Then आगे बढ़ते हैं, एक्वायरिंग बैंक। एक बैंक या कोई भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो कि क्रेडिट एवं डेबिट कार्ड की पेमेंट किसी भी मर्चेंट के बिहाफ में करता है उसे एक्वायरिंग बैंक कहते हैं, अधिग्राही बैंक कहते हैं। तो एक बैंक या वित्तीय संस्थान जो किसी व्यापारी की ओर से क्रेडिट या डेबिट कार्ड से भुगतान की प्रक्रिया करे।
जैसे अगर मान लीजिए मेरा किसी बैंक में बहुत अच्छा रेपो है और let's say that is SBI, State Bank of India, तो स्टेट बैंक ऑफ मुझे ऑफर दे सकता है कि आप चाहें तो जितना भी आपका ट्रांजैक्शन है उस ट्रांजैक्शन की पूरी प्रक्रिया हम कर सकते हैं, हम आपके क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड का बिल भर सकते हैं, बशर्ते आपको एक महीने में एक ही बार बस हमें पे करना होगा। तो एक सुविधा हो गई पेमेंट रिसीव करने की, और वो payment State Bank of India ने बेसिकली आपको दी है एक्वायरिंग बैंक के रूप में। ओके, तो क्रेडिट या डेबिट कार्ड से भुगतान की प्रक्रिया करने वाला एक किसी व्यापारी की ओर से कोई भी बैंक अधिग्राही बैंक कहलाता है या उसे एक्वायरिंग बैंक कहते हैं। अच्छा देखिए, एडजस्टेबल रेट मॉर्टगेजेस, ARMS कहते हैं इसे। एडजस्टेबल रेट मॉर्टगेजेस कुछ MCLR type की सुविधा है, marginal cost of fund based lending rate. आइए इस पॉइंट को समझें। Initially interest rate normally fix होता है कुछ टाइम पीरियड के लिए, एंड then उसके बाद इसे पीरियोडिकली रीसेट किया जाता है आफ्टर एवरी मंथ। तो पीरियोडिकली रीसेट करने का मतलब क्या? जैसे देखें, marginal cost of fund based lending rate में आपने लोन लिया और बेसिकली ये वो रेट है जिस रेट पर बैंक आपको लोन देता है। Let's say bank ने आपको लोन दिया है 12% पे और ये 12% पर आपने लोन लिया। बाद में ये इनिशियली मान लीजिए एक साल के लिए फिक्स था, पर एक साल के बाद ये फ्लोट होने लगा। कभी ये 12.2% हो जाता है तो कभी ये गिर करके 8.9% हो जाता है। तो आपको कभी फायदा तो कभी घाटा। कुछ इसी तरीके का सिस्टम ये एडजस्टेबल रेट मॉर्टगेजेस में भी है। जब आप मॉर्टगेज कुछ गिरवी रखते हो, गिरवी रखने के बाद बेसिकली आप एवरी मंथ इसे रिव्यू करते रहते हो और एवरी मंथ आपके डिफरेंट डिफरेंट जो इंटरेस्ट रेट है वो डिसाइड होते रहते हैं। I hope the point is completely clear. Now the first question is, what is the present amount, what is the preset amount of money that a bank has agreed to lend you that you can draw when you need it? किसी बैंक ने आपको उधार देने के लिए सहमति व्यक्त की है और आप इसे जरूरत पड़ने पर ले सकते हैं, तो उस फंड को आप क्या कहेंगे? इसका सही उत्तर होगा लाइन ऑफ क्रेडिट। देखिए, लाइन ऑफ क्रेडिट का मतलब ये कि बैंक की तरफ से किसी भी तरीके का क्रेडिट इशू किया गया, जैसे क्रेडिट कार्ड। एग्जाम्पल के तौर पर क्रेडिट कार्ड एक ऐसी सुविधा है जिस सुविधा में बैंक ने आपको मान लीजिए 1 लाख रुपए की लिमिट दे दी और इस 1 लाख रुपए की लिमिट को आप यूज कर रहे हैं प्रॉपरली, और इसे यूज करते हुए आप इसमें पहले पैसे खर्च कर लेते हैं, बाद में 50 दिनों के अंदर आपको इशू होता है एक बिल और इस बिल को भरने के बाद आपकी पेमेंट हो जाती है done. That's how line of credit is basically एक ऐसा तरीका जिसे आप ज़रूरत पड़ने पर ले सकते हैं। ओके, ऐसे ही तरीका एक होता है ओवरड्राफ्ट भी। जो करंट अकाउंट होल्डर्स होते हैं उन करंट अकाउंट होल्डर्स को ये फैसिलिटी मिलती है ओवरड्राफ्ट की। करंट अकाउंट होल्डर चाहे तो कुछ पैसे ओवरड्राफ्ट में से निकाल सकता है, बशर्ते इसको गिवन पीरियड ऑफ टाइम में जो भी बैंक ने डिसाइड किया है वापस करने पड़ेंगे एंड वापस करने के साथ साथ कुछ इंटरेस्ट भी पे करना पड़ेगा। ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी ऐसी होती है किसी भी करंट अकाउंट होल्डर्स के लिए, स्पेशली वो जो खूब बिजनेस में इन्वॉल्व रहते हैं and they function. Now the next thing is, which of the following organization is the nodal agency for the implementation of the interest subvention scheme for micro small medium enterprises launched by the Ministry of Micro Small and Medium Enterprises? सूक्ष्म लघु और मध्यम मंत्रालय द्वारा शुरू की गई माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए ब्याज अधीनता योजना के कार्यान्वयन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा संगठन नोडल एजेंसी है? और इसका सही उत्तर है SIDBI, small industry development bank of India. इसकी स्थापना हुई थी 2 अप्रैल 1990 को। साथ ही साथ इसका हेडक्वार्टर्स है लखनऊ, उत्तर प्रदेश में। एंड then मोहम्मद मुस्तफ़ा इसके करंट चेयरमैन हैं as of now when we are discussing it on 28 December 2020। अब देखें यहां पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया 1 अप्रैल 1935 को इसकी स्थापना हुई आरबीआई एक्ट 1934 के हिसाब से। आरबीआई के करंट गवर्नर है शक्तिकांत दास और इसका हेडक्वार्टर्स है मुंबई में। एसबीआई की बात करें तो एसबीआई आप जानते हैं प्योर बैंकिंग, नथिंग एल्स, ये इसकी टैगलाइन है। हालांकि इसकी और भी टैगलाइंस हैं, but State Bank of India की स्थापना हुई थी 1 जुलाई 1955 को। उसके पहले भी हालांकि बहुत सारे बैंकों के रूप में ये कार्य करता आ रहा था, परंतु एसबीआई ने फाइनली अपने आप को स्थापित किया as SBI on 1 July 1955। It was nationalised and then the control of the entire SBI was given to the government of India. Now the thing is कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो है इसका भी हेडक्वार्टर्स मुंबई में है। एंड एनपीसीआई की बात करें हम लोग, national payment corporation of India, तो ये सभी पेमेंट प्लेटफॉर्म्स को रन करने का काम करता है। 2008 में इसकी स्थापना हुई और इसके जो करंट चेयरपर्सन हैं उनका नाम है दिलीप अजबे। याद रखिएगा, दिलीप असबे एवं इसके साथ ही साथ एनपीसीआई इंटरनेशनल एनपीसीआई इंटरनेशनल के जो चेयरमैन अपॉइंट किए गए, उनका नाम है रितेश शुक्ला। तो Ritesh Shukla became the CEO of NPCI. अच्छा, नाबार्ड की बात करते हैं, National Bank for Agriculture and Rural Development 12 जुलाई 1982, 1982 को इसकी स्थापना हुई थी और हेडक्वार्टर्स है इसका भी मुंबई में। और G R Chintala as of 28 December 2020 अभी इसके चेयरमैन हैं। आगे चल करके चेंज भी हो सकते हैं। The next question is, which of the following term is used for store houses where bank notes and rupee coins are stocked on behalf of the Reserve Bank of India for distribution to bank branches? निम्नलिखित में से किस शब्द का उपयोग भंडार गृहों के लिए किया जाता है जहां बैंक शाखाओं में वितरण के लिए रिजर्व बैंक की ओर से बैंक नोट और रुपए के सिक्कों को स्टॉक किया जाता है? The correct answer to this question is currency chest. Currency chest कहते हैं उसे। अभी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने रिसेंटली घोषणा की कि जयपुर में ये अपना एक करेंसी स्टोरेज बनाएंगे, जिस करेंसी स्टोरेज का काम होगा डिस्ट्रीब्यूशन को देखने का। तो नोट डिस्ट्रीब्यूशन का काम जयपुर में बेस्ड करेंसी स्टोरेज का होगा। एवं साथ ही साथ हम लोग ये भी जानते हैं कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की जो नोट प्रेस करने वाली प्रेसेस हैं वो मैसूर और सालबनी में है, जिसमें रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया उनको पूरी तरीके से रेगुलेट करता है। और दूसरी जो प्रेसेस हैं वो मैसूर और सालबनी का हमने नाम लिया, देवास और नासिक में है, जिनको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ऑपरेट करता है। आगे बढ़े हम लोग तो अगला क्वेश्चन ये है, which of the following denomination of bank note is currently not being issued by the Reserve Bank of India? निम्नलिखित में से कौन सा बैंक नोट वर्तमान में आरबीआई द्वारा जारी नहीं किया जा रहा है? और इसका सही आंसर है कि both A and B, number 4, दो रुपए और पांच रुपए, इन दोनों के नोटों को अब जारी नहीं किया जा रहा। पॉइंट क्या है ये भी डिस्कस कर लिया जाए। देखिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया दो रुपए और उसके ऊपर के जितने नोट होते हैं वो नोट छापने का काम करता है। तो दो रुपए और उसके ऊपर के पूरे नोट छापने का काम रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का है। वहीं अगर हम लोग बात करें गवर्नमेंट का, तो गवर्नमेंट का काम है एक रुपए का नोट और सारे के सारे सिक्के ढालना।
सभी सिक्के जो कि आपको पता है, जैसे हम लोग बात करते हैं कि 25 पैसे और 25 पैसे से नीचे जितने सिक्के हो चुके हैं उनको कहा जाता है अनकरेंट कॉइन। अच्छा, इसके साथ ही साथ अगर 50 पैसे एवं उसके सभी सिक्कों को हम लोग काउंट करें तो इन्हें कहा जाता है स्मॉल कॉइन्स, छोटे सिक्के कहा जाता है। और वहीं अगर हम लोग एक रुपए और एक रुपए से ऊपर के सिक्कों की बात करते हैं तो यही प्रचलन में है। जनरली 50 पैसे के सिक्के कुछ जगहों को छोड़ करके अब प्रचलन में नहीं है। तो ऑल कॉइन्स में हमने जो श्रेणी रखी, ऑल कॉइन्स में हमने एक रुपये और उसके अबव जो भी सिक्के छपते हैं उन सभी को रख लिया। इन सभी का कार्य गवर्नमेंट द्वारा ही किया जाता है। अच्छा, नोएडा में, हैदराबाद में एवं मुंबई में व बेंगलोर में नोट मिंट, नोट नहीं बल्कि सिक्कों को मिंट करने की टकसालें हैं। मिंटिंग जो मशीन्स हैं, मिंटिंग मशीन्स यहाँ पर इन्वॉल्व्ड हैं। आगे बढ़े हम लोग तो ये आप देख सकते हैं कि बैंक नोट्स जो इंडिया में है वो करंटली 10, 20, 50, 100, 200, 500 एवं 2000 के डिनोमिनेशंस में निकाले जा रहे हैं। दो रुपये और पाँच रुपए के छापने को आरबीआई ने डिसकंटिन्यू कर दिया है। उसके भी पीछे रीज़न बता देता हूं आपको। आरबीआई के डिसकंटिन्यूएशन के पीछे रीज़न ये है कि दो रुपये और पाँच रुपए के नोट को छापने की जो कॉस्ट है वो दो रुपए और पाँच रुपए से ज़्यादा है। तो बेसिकली कॉस्ट ऑफ प्रिंटिंग हमें ज़्यादा पड़ रही थी और इनके बैंक नोट का जो सर्विसिंग है वो सर्विसिंग हमें उतनी ज़्यादा नहीं मिल रही थी। तो फिर क्या किया गया कि बैंक नोट को जो भी इश्यू किया गया था उन बैंक नोट को अब बंद कर दिया गया और जितने इश्यू थे वो सभी अभी भी सर्कुलेशन में हैं और वो लीगल टेंडर रहेंगे, चलते रहेंगे। The next question is Asian Clearing Union ACU has how many countries as its member? ACU जो है एशियन क्लियरिंग यूनियन, उसके कितने सदस्य हैं? और इसका सही उत्तर मैं बताता हूं आपको। The total number of members are nine. Total now members हैं। ये भी डिस्कस कर लेते हैं हम। एशियन क्लियरिंग यूनियन है क्या? ये एक तरीके से Bangladesh, Bhutan, India, Iran, Maldives, Myanmar, Nepal और पाकिस्तान एवं श्रीलंका, ये टोटल नौ देशों के बीच में जो भी सेंट्रल बैंक्स मॉनेटरी अथॉरिटी के रूप में काम कर रहे हैं वो सभी इनके सदस्य हैं। एशियन क्लियरिंग यूनियन का काम है ट्रेड को बढ़ावा देना, करेंसी के आसानी से आदान प्रदान को बढ़ावा देना और सभी देशों को एक प्लेटफॉर्म पर लेकर के आना जिस प्लेटफॉर्म पे ये कंट्रीज प्रॉपरली प्रॉस्पर कर सकें, ग्रो कर सकें। एशियन क्लियरिंग यूनियन की स्थापना की गई थी United Nations Economic and Social Commissions for Asia and the Pacific ESCAP के रिकमेंडेशंस के बाद 1974 में जब इसकी स्थापना की गई तो इंडिया, ईरान, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांग्लादेश और म्यांमार इसके सदस्य हुआ करते थे। 1999 में भूटान भी इससे जुड़ा और भूटान के बाद 2009 में इससे मालदीव्स भी जुड़ा। भूटान की राजधानी आप जानते हो थिम्पू, और भूटान की जो करेंसी है वो है नगल्ट्रम, ये भी याद रखिएगा। Thimphu is the capital but Ngultrum is the currency. 2009 Maldives जुड़ा इस पे। हेडक्वार्टर्स कहाँ है इसका? तेहरान में, ईरान। साथ ही साथ टाइप क्या है इसका? It's a kind of clearing union. Total member 9 है। एसीयू का चेयरमैन कौन है? भूटान। 1974 में इसकी स्थापना हुई और ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot Asian clearing union dot O R G. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। How much foreign currency can be carried in cash for travelling abroad from India under normal circumstances? सामान्य परिस्थितियों में भारत से विदेश यात्रा के लिए नकद में कितनी विदेशी मुद्रा ले जाई जा सकती है? और इसका सही आंसर है number 4, it is up to 3000 US dollars पर विजिट। आइए डिस्कस कर लें इसे भी। देखें, पॉइंट ये कहता है कि सभी कंट्रीज में जाने वाले ट्रैवलर्स एक्सेप्ट ए और बी 3000 पर विजिट लेकर के जा सकते हैं। अच्छा, दूसरा, अगर कोई इराक या लीबिया जा रहा है तो वो 5000 यूएस डॉलर्स लेकर के जा सकता है। और अगर कोई ईरान जा रहा है, रशियन फेडरेशन जा रहा है या उन रिपब्लिक कंट्रीज में जा रहा है जो कि कॉमनवेल्थ रहे हैं, यानी कि ब्रिटेन के कभी ना कभी उपनिवेशवाद के हिस्से रहे हैं, वो पूरा का पूरा फॉरेन एक्सचेंज मनी लगभग 2.5 लाख यूएस डॉलर तक विड्रॉ कर सकता है और इतनी फॉरेन करेंसी के नोट को कैरी कर सकता है एवं कॉइन्स को कैरी कर सकता है। That's how this entire system is. आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला जो क्वेश्चन है, वे कौन से मार्ग हैं जिनके तहत भारत में विदेशी निवेश किया जा सकता है? What are the routes under which foreign investment can be made in India?
तो इसमें क्वेश्चन के जो पहलू हैं उन पहलुओं को देखें। Automatic route, government route, FAR, automatic route, government route, FAR, VRR, MTF, automatic route, government route, FAR, VRR, MTF या ऑटोमेटिक रूट, गवर्नमेंट रूट और एमटीएफ। इसका सही उत्तर है automatic route and government route. आइए बता देते हैं इसके बारे में भी। फुली एक्सेसिबल रूट के तहत अगर हम बात करें एफएआर के तहत, तो जो भी एलिजिबल इन्वेस्टर्स होते हैं वो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को परचेस कर सकते हैं और उनकी इन्वेस्टमेंट सीलिंग नहीं होगी, यानी उन पर कोई भी किसी भी तरीके का चार्ज नहीं रहेगा। और मीडियम टर्म फ्रेमवर्क एमटीएफ एवं वॉलंटरी रिटेंशन रूट वीआरआर, इन दोनों के तहत इन्वेस्टमेंट किया जाता है। आइए इनके बारे में समझ लें। वॉलंटरी रिटेंशन रूट जो होता है ये एक ऐसी स्कीम है जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स को भारत के डेट मार्केट में, डेट का मतलब भारत में जो शेयर्स, बॉन्ड और डिबेंचर्स इशू किए जाते हैं उनमें से बॉन्ड और डिबेंचर मार्केट, शेयर मार्केट तो इक्विटी मार्केट का हिस्सा हो गया। तो याद रखिए कि वॉलंटरी रिटेंशन मोड में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट किया जाता है इंडियन डेट मार्केट्स में, बॉन्ड एवं डिबेंचर्स में। और मीडियम टर्म फ्रेमवर्क एमटीएफ की बात करें तो ये स्कीम वीआरआर के जैसी ही है, बस यही है कि इसमें रिस्ट्रिक्शंस होते हैं और इन्वेस्टर्स के लिए थोड़ा सा सीलिंग्स होती हैं, क्योंकि उसके पीछे रीज़न ये है कि ये शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट होता है, तो कई बार फ्रॉड होने के चांसेस होते हैं, इस फ्रॉड के चांसेस को कम किया जाता है। बाय द वे आगे बढ़े हम लोग तो नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं। Who decides the limits on cash withdrawal at ATMs and for purchase of goods and services? ATM में नकद निकासी की सीमा और वस्तुएं एवं सेवाओं की खरीद के लिए कौन तय करता है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया तय करता है, एनपीसीआई तय करता है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस तय करता है, कार्ड इश्यूअर तय करता है, या इनमें से कोई नहीं। और इसका सही उत्तर मैं आप लोगों को दे देता हूं। द करेक्ट, यहां पर थोड़ा सा गलत है, इसे सुधार लेंगे। The correct answer to this question is card issuer. जो भी कार्ड इश्यूअर होता है वो ये लिमिट्स तय करता है, एवं limit on cash withdrawal at ATMs and for the purchase of goods and services are decided by the card issuer. तो कार्ड इश्यूअर उस लिमिट को फिक्स करता है। अगला जो क्वेश्चन है वो ये कि what is the maximum value of transaction allowed in a CP transaction except ATM transactions using NFC contactless technology undertaken without authentication factors requirement. AFA आवश्यकता के बिना एनएफसी संपर्क रहित प्रौद्योगिकी का उपयोग करते हुए एक सीपी लेन देन यानी एटीएम लेन देन को छोड़कर लेन देन की अधिकतम कीमत क्या है? और लेन देन की जो अधिकतम कीमत है उसके बारे में अगर हम चर्चा करें, so the correct answer to this question is five thousand rupees पर। रखिएगा कि ये दो हज़ार रुपये की लिमिट को बढ़ा करके पाँच हज़ार रुपये कर दिया गया है। The limit has been increased, तो ये पाँच हज़ार रुपये है।
So again, what is the maximum value of transaction? The question is, what is the maximum value of transaction allowed in a CP transaction except ATM transactions using NFC contactless technology undertaken without AFA requirement? AFA आवश्यकता के बिना एनएफसी संपर्क रहित प्रौद्योगिकी का उपयोग करते हुए सीपी लेन देन एटीएम लेन देन को छोड़ करके लेन देन की अधिकतम सीमा क्या है? और इसका सही आंसर है पाँच हज़ार रुपये पर ट्रांजैक्शन। पहले ये दो हज़ार रुपये पर ट्रांजैक्शन लिमिट हुआ करती थी और आरबीआई ने रिसेंटली इसे बढ़ा करके पाँच हज़ार रुपये पर ट्रांजैक्शन कर दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं it's five thousand rupees per transaction done by the Reserve Bank of India recently. Card present, अब आइए इस पूरे के पूरे सिस्टम को समझ लें। सीपी ट्रांजैक्शन का मतलब होता है कार्ड प्रेजेंट ट्रांजैक्शन, यानी कि जब आप कार्ड लेकर के कहीं पर पीओएस में स्वाइप करते हैं तो कॉन्टैक्टलेस टेक्नोलॉजी के तहत, यानी कि आपको टच नहीं करवाना कार्ड को कहीं पर, बस आप कार्ड को स्वाइपिंग मशीन के पास लेकर के जाएँ, पाँच हज़ार रुपए तक का transaction without additional factors of authentication, यानी आप बिना ओटीपी या बिना कार्ड को डाले हुए कर सकते हैं। पर अगर आप पाँच हज़ार रुपए के ऊपर का ट्रांजैक्शन करते हैं तो आपको कार्ड डालना पड़ेगा और कार्ड डाल करके उस पर अपना पिन नंबर भी डालना पड़ेगा और साथ ही साथ ओटीपी भी। ओके, तो subject to the adherence of EMV standards. आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। The rate at which Reserve Bank is ready to buy और rediscount bills of exchange और other commercial papers is known as. Reserve Bank जिस दर पर विनिमय या अन्य वाणिज्यिक पत्रों के बिलों को खरीदने या फिर से लेने के लिए तैयार रहता है उसे किस नाम से जाना जाता है, उसे किस रूप में जाना जाता है? तो देखिए, उस दर की बात कर रहे हैं हम जिस दर पर Reserve Bank of India bill discounting या कमर्शियल पेपर्स को लेने के लिए रेडी है। So the correct answer is number four, उसे बैंक रेट कहते हैं। देखिए, बैंक रेट के बारे में आपको बता दूँ कि जब बिल डिस्काउंट किया जाता है, यानी कि जब नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट मैंने आपको बताया, तब मैंने समझाया था कि कोई भी बिल जो कि बी ए को पे करने वाला है वो बिल ए के पास पड़ा हुआ होता है। हम लोग बात कर रहे हैं by the way bill of exchange की। अब इस बिल ऑफ एक्सचेंज अगर ये तीन महीने का है और ए को दो महीने में ही पैसे चाहिए, तो ए बैंक के पास जाकर बोलेगा कि सर हमें दो महीने के अंदर ही पैसे चाहिए हैं। मैच्योरिटी के पहले पैसे निकालने के लिए ए के ऊपर कुछ अमाउंट चार्ज किया जाएगा और ये जो अमाउंट चार्ज किया जाता है इसे ही हम लोग कहते हैं बिल डिस्काउंटिंग। I hope आपको ये पॉइंट क्लियर है। बिल डिस्काउंटिंग क्या कहलाता है? बिल डिस्काउंटिंग is जो अमाउंट चार्ज किया जाता है वो।
आगे बढ़े हम लोग, तो मैं यहाँ पर आपको नए क्वेश्चन को बता सकता हूँ। What is an automated electronic payment service that allows you to make monthly payment to the billing organizations from your bank accounts directly? एक स्वचालित इलेक्ट्रॉनिक भुगतान सेवा कौन सी है जो आपको सीधे अपने बैंक खाते के बिलिंग संगठन पीओ को मासिक भुगतान करने की अनुमति देती है? और मासिक भुगतान करने की अनुमति देने वाली जो सुविधा है उसे कहा जाता है जीआईआरओ। आइए इसका भी आंसर देख लेते हैं। जनरल इंटरबैंक रिकरिंग ऑर्डर कहते हैं इसे जीआईआरओ। रिकरिंग का मतलब होता है अमाउंट को जब आप मंथली करें, आप इसे मंथली करें, monthly recurring order, general interbank recurring order ये कन्वीनियंट और पेपरलेस मैनर में, कैशलेस मैनर में पेमेंट का तरीका है जो कि आप अपने बिलिंग ऑर्गेनाइजेशन की हैसल फ्री मंथली पेमेंट्स को आराम से निपटा सकते हो, वो भी अपने बैंक अकाउंट से। जैसे मैं एग्जांपल के तौर पे आपको बोलूं कि बैंक ऑफ इंडिया ने आपको एक सुविधा दी, जिस सुविधा के तहत आपके गैस का, आपके इलेक्ट्रिसिटी का, आपके वाटर का, या आपके पार्क का, या आपके जो अदर एक्सपेंसेस हैं, इन सभी का जो भी बिल है वो सभी के सभी बिल अगर आप एक ही बार में पे कर लो और एक ही जगह से पे करो तो उसे कहते हैं general interbank recurring order, GIRO. तो ये आपकी रिकरिंग पेमेंट होगी, इकट्ठे आपके अकाउंट से पैसे कट जाएंगे, आपको बार-बार इन सभी अलग-अलग को जमा करने की जरूरत नहीं है। This is how this system is. आगे बढ़े हम लोग, तो यहाँ तक इस सेशन को हम लोग कवर करते हैं और इस सेशन में हम लोगों ने बहुत सारी चीज़ों को हम लोगों ने समझा। Now the point is, this is a very good discussion, very healthy discussion.